हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल सी टीटी एंटीटी इस प्रेप्रेशन में और आज के इस वीडियो में मैं सी टीटी के एंसर की को लेकर आई हुए है जाम नौ वारा दुहजार राठारा यानि आज आयो जित हुआ है जिसमें आज मैं मैथ के नेक्स्ट कोश्चन है एक दुकान ने अपनी कीमतों में 10% की कमी की एक समान की नई कीमत क्या है जो पहले 500 में बेची जाती थी इसका एंसर हो जाएगा ऑप्शन 3, 450 तेतिस नमर कोश्चन है नीचे तापमान डिगरी सेलसियस में एक डेटा सेट किया गया माइनस 6, माइ माइनस 2, 3, 2, 0, 5, 0, 8 डेटा का परिशर क्या है इसका एंसर होगा ऑप्शन 2, सोलर डिगरी सेलसियस नेक्स्ट कोश्चन पे चलते हैं कोश्चन नमर 34 है एक सिक्का 10 बार उचाला जाता है और परिणाम इस प्रिकार अब लोकित की जाते हैं हाँ देखिएगा हेट टेल हे संख्यात्मक बेंजन 3 बटा साथ जो कुश्चन है इसका एंसर हो जाएगा आपको त्वारी में शंख्या योग के अंतरगत संब्रित होते हैं शायद मैं कॉन फॉर्म नहीं हूई इसमें इसका एंसर है गोला गोला में शिर्स नहीं होता सैतिश नमबर कुश्चन का एंसर है इसका एंसर होगा तीन बटा पांच इसका एंसर हो गया नेक्स्ट कुश्चन पर चलते हैं अर्तिश नमबर ध्यान देती हैं कुश्चन पर तो आपके पास होगा ही मैं एंसर बता देती हूँ ज्यादा टाइम आप लोग का नहीं लोगी इसका एंसर है 38 का आप्शन 3 ए प्लस कोस्ट बी प्लस सी बराबर सी प्लस कोस्ट ए प्लस बी ठीक है 39 नमबर कुश्चन है जै मीती है निरूपन जो पूरे और उसके अंस दिखने रहा संबन दिखाता है इसका एंसर होगा आप्शन 2 पाई चार्ट क्वेस्चन नमर 40 है यदि क्यू एकटा किर्ट संख्या पी का वर्ग है तो पी है इसका एंसर होगा आप्शन 2 क्यू का वर्ग मूल नेक्स्ट क्वेस्चन है इसका एंसर हो जागा एक तालिस नमबर का आप्शन 2 दस 42 नमर क्योंट है एक पार्क में 784 पौदे विवस्थित किये जाते हैं ताकि पक्ती में पौधों की शंख्या पक्तियों की शंख्या के शमान ही है प्रती पक्ती में पौधों की शंख्या है इसका एंसर है ओप्शन दो 28 next question पर चलते हैं question 43 है इसका answer होगा उससे सम्मंदित मानुकानुपात एक समान बना रहता है पहला इसका answer होगा next question है दिया गया है यहां जो question है 44 नमबर इसका answer आपको हो जाएगा option 3,4 45 नमबर question है 45 नमबर question का answer होगा sorry 20 cm option 2 इसका answer हो जाएगा next question देखते है अब जो question है निमलिखित में से मुद्रा की योग का कौसल पढ़ाने के लिए सबसे उप्योग तो रनलीती कौन है ICT का उप्योग, role play, model का प्रियोग बहुत सारी समस्या इसका answer होगा option 3, model का प्रियोग इसके बाद चो question है इसका answer मैं बाद में बताऊंगी क्योंकि इसको थोड़ा ध्यान से देखना होगा तो आगे की वीडियोज में मैं इसका answer भी बताऊंगी क्योंकि थोड़ा ध्यान से इसको पढ़ना होगा गलत तो बता नहीं सकती तो आगे का वीडियोज पाने के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर ले, साथ में विडियल आइपो प्रिस कर ले और अगर आपको मेरा वीडियो पसंदा रहा है इसे लाइक करें अपने दोस्तों के भी शेयर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद